Hi friends, welcome to cooking hook. आज की रेसिपी है खस्ता मठरी और ये जो मठरी है इन्हें हमने शंख की शेप का बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी और उससे पहले मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिए। सबसे पहले इसके लिए यहाँ पर लिया है मैंने एक बाउल में दो कप मैदा और मैदा डालने के बाद यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। मैंने एक चम्मच नमक लिया है यहाँ पर, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर मैंने लिए है एक चम्मच अजवाइन और इसको मैंने दोनों हाथों से पीस कर इसमें अच्छे से डाल दिया है। और उसके बाद लिया है यहाँ पर दो बड़े चम्मच ऑयल। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी और इसका थोड़ा सा हार्ड डो लगाएंगे। जैसे पूड़ी का लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से आटा जो है वो थोड़ा टाइट हमें लगाना है, कुछ इस तरीके का। अब इसको थोड़ा और गूँथ लेते हैं। ये देखिए आटा जो है हमारा बिल्कुल चिकना हो चुका है। अब हम इसको 10 मिनट के लिए रख देते हैं। बिल्कुल इस तरीके का आटा चाहिए हमें। ये मठरी बनाने के लिए हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं ये सूप। ये वही गेहूँ गेहूँ साफ़ करने वाला सूप है जो सभी के घर में मिल जाता है। इसके ऊपर मैंने रखी एक छोटी सी लोई और इसको अपने अंगूठे से प्रेस करके रख दिया है। देखिए मैं आपको एक और बनाकर दिखाती हूँ। इस तरीके से एक लोई लेनी है और उसको एक साइड से प्रेस करके अंगूठे से इस तरह से फोल्ड कर देना है। इसी तरह से आप सारी अपनी जो लोइयाँ हैं उन्हें बना लीजिए और उनके छोटे-छोटे शंख बना लीजिए। ये देखिए कितनी बढ़िया शेप आई है। अब मैंने यहाँ पर लिया है एक कढ़ाई, उसमें मैंने तेल डाल दिया है। अब इसमें हम डाल रहे हैं एक एक करके जो हमने शंख बनाए थे वो सारे हम यहाँ डाल देते हैं। मीडियम फ्लेम पर हमें इसे पकाना है। देखिए ये थोड़े थोड़े से सिकने लगे हैं। देखिए कलर इनका गोल्डन ब्राउन हो चुका है, ये बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये देखिए कितने बढ़िया जो है वो शंख तैयार हुए हैं हमारे। इसे आप इमली की चटनी के साथ, हरी चटनी के साथ खाइए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जो जो इमली की चटनी यहाँ पर मैंने सर्व की है इसकी लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए आप इसे बनाकर ट्राई कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।